और यूपी चुनाव में छठे चरण के लिए वोटिंग जारी है। 10 जिलों की सत्तावन सीटों पर मतदान डाले जा रहे हैं। गोरखपुर में CM योगी ने वोटिंग किया है और उन्होंने साफ कहा है कि जीत bjp की होगी और एक बार फिर से उनकी सरकार बनेगी। तो आपको बता दें कि आज सत्तावन सीटों पर वोटिंग हो रही है, 10 जिले हैं इसमें। और 2017 की अगर आप रिकॉर्ड को देखें तो यहां पर सत्तावन में से सैंतालीस पर bjp ने जीत हासिल की थी। पूर्वांचल के तमाम इलाके हैं, गोरखपुर है और बाकी सभी इलाके जैसे कुशीनगर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, बलिया, वो इलाके हैं जहां पर वोटिंग हो रही है। और सबसे बड़ी बात है कि bjp के लिए इसलिए बड़ी चुनौती है क्योंकि YogiAdityanath का गढ़ है और इसके बाद जो सातवां चरण होगा, जो आखिरी होगा, जहां पर बलिया और दूसरे वाराणसी इलाकों में चुनाव होंगे। महाराजगंज जिले की सभी पांच विधानसभा सीटों पर मतदाताओं की लाइन नजर आ रही है और bjp ने साल 2017 के चुनाव में पांच में से चार सीटों पर जीत हासिल की थी। और इस बार मतदाताओं का मूड क्या है, इसका जायजा लिया है संवाददाता गोनिका अरोड़ा ने।
उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव अब अपने छठवें चरण की तरफ बढ़ चुका है। आज सुबह सात बजे से सत्तावन विधानसभा सीटों पर मतदान शुरू हो चुका है और यहाँ की तस्वीर आपको दिखाते हैं। महाराजगंज विधानसभा सीट पर हम इस वक्त मौजूद हैं और यहाँ के मॉडल बूथ की तस्वीर है जहाँ पर इस वक्त मतदान कुछ देर पहले शुरू हुआ है और कई और कतार जो है वो धीरे धीरे अब बढ़नी शुरू हो गई है क्योंकि सुबह का वक्त है और शहरी इलाका है, ऐसे में ज़्यादातर लोग जो हैं वो मतदान के लिए कुछ वक्त बाद निकलते हैं, लेकिन अभी जो लोग यहाँ पर पहुंचे हैं वो अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ पर मतदान के लिए कब उनकी बारी आएगी। और यहाँ की तस्वीर आपको दिखाएं कि लगभग पांच बूथ यहाँ पर बनाए गए हैं और इस जगह पर खासतौर पर महाराजगंज सीट की बात की जाए तो इस जिले में पांच विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से पिछली बार bjp ने 2017 के चुनाव में चार विधानसभा सीटें जीती थी। धर्मेंद्र जी, क्या आज मुद्दे हैं यहाँ पर लोगों के, क्या सोचकर वोट किया जा रहा है?
वोट मैंने बस विकास के लिए ही तो वोट होता है, वोट किया जा रहा है।
पांच साल यहाँ पर कैसे रहे, क्या काम हुआ, विकास देखा लोगों ने?
हाँ है, जो भी काम हुआ अच्छा ही हुआ।
ये मुद्दे हर साल वही होते हैं कि भाई सामाजिक विकास हमारा हो, नौकरियां मिलें, हम लोग कर्मचारी हैं तो कर्मचारियों की जो मूलभूत समस्याएं हैं जिनमें बहुत सारी चर्चाएं हो चुकी हैं उन पर भी सरकार ध्यान दे। इन्हीं सब बातों को सोच के हम लोग आए।
योगी सरकार ने किए भी हैं, योगी और मोदी सरकार ने कुछ तो महिलाओं को सुरक्षा है। दूसरा हम लोग हमने भी टेट किया है, सुपर टेट का एग्ज़ाम दो साल हो गए हुए ही नहीं है। उन उन सब पे भी सरकार को ज़रा ध्यान देना चाहिए और महिलाओं के किचन बजट को भी थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए।
तो इस बार लोग क्या सोचकर मतदान केंद्रों पर पहुंच रहे हैं? कैमरा पर्सन विनोद के साथ गोनिका अरोड़ा, india tv, महाराजगंज।
और आपको कुछ और तस्वीरें हम दिखाते हैं। सिद्धार्थनगर में bjp उम्मीदवार सतीश चंद्र द्विवेदी ने वोट डाला है और उसकी बात की आप तस्वीरें देख रहे हैं। ये सारे वो इलाके हैं पूर्वांचल के जिन पर आपको कह दें कि सबसे ज्यादा नजर रहेगी क्योंकि bjp का गढ़ माना गया, क्योंकि 2017 में bjp ने जबरदस्त जीत हासिल की थी। आप देखिए ना, सत्तावन में से अगर सैंतालीस सीट bjp के पास गए, महज दस सीटें ऑपोजिशन के पास थी।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।